नमस्कार, मैं हूं राहुल शर्मा, आप देख रहे हैं SPN9NEWS। स्वागत है आप सभी का आज की बड़ी खबर में। और बड़ी खबर की शुरुआत इस वक्त हम कर रहे हैं शिवपाल यादव और, और अखिलेश यादव से। अखिलेश और शिवपाल यादव में एक बड़ी बगावत शुरू हो गई है। दरअसल नेताजी की इस हालत के बाद से हम सीधे तौर पर देख रहे हैं कि जिस तरह के हालात बने उसके बाद शिवपाल यादव जमकर अखिलेश यादव पर भड़ास निकाल रहे। माना जा रहा है कि शिवपाल यादव का कहना है कि अखिलेश यादव ने अपनी जिद की वजह से पार्टी की यह हालत कर दी, नेताजी की यह हालत कर दी, क्योंकि जीते जी नेताजी जो हैं वो पार्टी को लेकर बहुत कुछ सोचते थे। वो ये सोच रहे थे कि पार्टी को मजबूत स्थिति दिलाई जाएगी, बेहतर पोजीशन बनाई जाएगी, क्योंकि नेताजी के हाथ में जब पार्टी की कमान थी, जब समाजवादी पार्टी को संभाल रहे थे नेताजी, तो उस वक्त पार्टी का दबदबा अलग था। नेताजी ने जो मान सम्मान कमाया, पार्टी को जिस तरह से बनाया, जो इज्जत कमाई, वो अखिलेश यादव नहीं कर पा रहे। अखिलेश यादव मुलायम सिंह यादव की परछाई भी दिखते नजर नहीं आ रहे हैं। और सीधे तौर पर अगर हम देखें तो मुलायम सिंह यादव इस बात को समझ रहे थे कि अखिलेश यादव पार्टी को बेहतर नहीं संभाल पाएंगे, इसीलिए वो शिवपाल को जिम्मेदारियां देना चाहते थे, बागडोर देना चाहते थे, ताकि अखिलेश शिवपाल यादव से सीखें, ताकि अखिलेश शिवपाल यादव से कुछ आ, सीखें, राजनीति के गुण सीखें, दांव पेच सीखें, इसके बाद पार्टी को संभालें। लेकिन अखिलेश यादव की जिद की वजह से हमने देखा कि यूपी विधानसभा चुनाव में पार्टी को बड़ा झटका लगा, जबकि जबकि अखिलेश ने पूरी तैयारी कर रखी थी। इसके अलावा अगर बात करें तो जिस तरह के हालात बने हुए, वो सीधे तौर पर यह बता रहे हैं कि शिवपाल यादव और परिवार के तमाम आज लोग अखिलेश यादव से जिस तरह से नाराज देखते नजर आ रहे हैं, कहीं ऐसा तो नहीं है कि आ, भगवान ना करे कि नेताजी ना रहें, उनके जाने के बाद पार्टी और ज़्यादा बुरी हालत में हो जाए, पार्टी से और ज़्यादा टूटने की स्थिति निकलकर सामने आए। क्योंकि जब आ, पार्टी का बंटवारा हुआ था, <clears throat> मुलायम सिंह यादव ने जब अखिलेश यादव के हाथ में पार्टी की कमान सौंपी थी, उसके बाद हमने देखा जो नेताजी के समर्थक थे वो शिवपाल यादव के साथ चले गए थे। तब से ही ये बात निकलकर सामने आने लगी कि नेताजी के समर्थक अखिलेश यादव को सपोर्ट नहीं करते, समर्थन नहीं करते, क्योंकि अखिलेश यादव ने जानबूझकर जबरदस्ती जिद करके पार्टी को लिया था और पार्टी देखिए सही तरीके से चला भी नहीं पाए। तो जबरदस्ती वाली जो चीज़ होती है वो ज़्यादा समय तक नहीं चल पाती है, क्योंकि नेताजी अगर खुद अपनी इच्छा से देते वो पार्टी अखिलेश यादव के हाथ में तो बहुत बड़ी बात रहती, लेकिन ज़बरदस्ती ली हुई चीज़ जो है अखिलेश संभाल नहीं पा रहे हैं। और सीधे तौर पर हम देख रहे हैं कि नेता जी की हालत के जो जिम्मे जो जिम्मेदार है, उनके जो समर्थक है, उनके जो करीबी है, वो अखिलेश यादव को ही बता रहे हो। तो ऐसे में अखिलेश और शिवपाल के बीच एक बड़ी जंग छिड़ गई है, जिस वजह से ये देखा जा रहा है कि अब स्थिति पार्टी की भी खराब हो रही है और परिवार की भी खराब होती नजर आ रही है। आज के लिए इतना ही, आपसे फिर दोबारा मुलाकात होगी, तब तक के लिए इजाजत दीजिए, नमस्कार।